गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग एक्सरसाइज वन डी पढ़ रहे थे, ठीक है। इसमें हम लोगों ने पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा क्वेश्चन कि किसी रेक्टेंगल का पेरीमीटर एरिया कैसे निकालते हैं, किसी स्क्वायर का पेरीमीटर एरिया कैसे निकालते हैं, ठीक है, लाइन सेगमेंट कैसे ड्रॉ करते हैं, सर्कल अगर हमें रेडियस दिया हो तो कैसे बनाते हैं, ये सब हमने देखा था और सीख लिया था। अब नेक्स्ट में हम लोग को क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और सिक्स में करना है, ठीक है। तो हम लोग फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन है, a family bought a plot of land of length thirty metre and breadth twenty metre. तो एक फैमिली जो है, ठीक है, तो, तो उसने एक प्लॉट खरीदा है, ठीक है, ज़मीन का एक प्लॉट खरीदा है, उसकी लंबाई कितनी है थर्टी मीटर और उसकी चौड़ाई कितनी है ब्रेथ ट्वेंटी मीटर, ठीक है। यहाँ थर्टी मीटर देख लीजिए और ये twenty metre, okay. They built a rectangle house in one corner as shown. तो जैसा कि आपको दिखाया गया उन्होंने कोने में, ये देखिए जो पीला वाला दिख रहा है वो क्या है, उनका हाउस है। तो इन्होंने जो हाउस बनाया है उस हाउस की लेंथ कितनी है ट्वेंटी मीटर और हाउस का ब्रेथ ट्वेल्व मीटर, ओके। इन्होंने हाउस बना लिया है इतने एरिया में। And made a garden in the remaining part, और बाकी जो भी हिस्सा बचा है, जो ग्रीन और ब्लू में देख रहा हल्का ग्रीन में, तो ये जो भी एरिया वो क्या है पूरा गार्डन है। तो आपको बताना है कि what is the area of garden, तो आपको बताना है कि जो गार्डन है उसका एरिया कितना है। तो इसका सिंपल सा तरीका है कि हम लोग पहले जो पूरा प्लाट है उसका एरिया निकाल लें, ठीक है, और फिर हाउस का एरिया निकाल लें, और अगर पूरे प्लॉट में से हाउस का एरिया हटा दे तो गार्डन का एरिया में पता चल जाएगा। तो हमने इसी तरीके से किया है, solution देखते हैं। तो यहाँ पे एरिया देख रहे हैं, area of plot of land, तो उसने जो तो उसने जो प्लॉट खरीदा था लैंड का, ठीक है, उसका एरिया अगर निकालते हैं तो उसका फार्मूला क्या है, लेंथ इंटू ब्रेथ, तो थर्टी मीटर इंटू ट्वेंटी मीटर, तो कितना हो जाएगा ये सिक्स हंड्रेड मीटर स्क्वायर, ओके। अब हम एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर हाउस निकालते हैं, ठीक है, उस जो घर उसने रेक्टेंगुलर बनाया है उसका एरिया, तो उसके लिए क्या है फार्मूला, लेंथ इंटू ब्रेथ, तो लेंथ उसकी कितनी है ट्वेंटी मीटर और ब्रेथ ट्वेल्व मीटर, फिर हम इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं ट्वेंटी इंटू ट्वेल्व मीटर, तो ये कितना हो जाएगा two hundred forty metre square, okay. तो हमें क्या निकालना है एरिया ऑफ गार्डन, तो एरिया ऑफ गार्डन निकालने में क्या करना पड़ेगा, area of plot minus area of house, हमें प्लॉट वाले एरिया से हाउस वाले एरिया को माइनस कर देना होगा। तो प्लॉट का एरिया कितना है six hundred metre square minus two hundred forty metre metre square, okay. तो यहाँ पे माइनस करेंगे तो कितना आएगा three hundred sixty metre square, okay. तो मैं इसको इस तरह से सॉल्व करना था। नेक्स्ट हम लोग सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। सिक्स क्वेश्चन क्या है, पिक्टोग्राफ के बारे में है, ठीक है। इसमें आपको, ठीक है, सारी चीज़ें दिखाई जाती हैं कि कौन सी चीज़ क्या है, कितनी है, और वो पिक्चर के हिसाब से दिखाई जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो पिक्चर के रूप में दिखाया जा रहा है, एक अगर पूरा गोला है, ठीक है, एक पूरा फुल सर्कल है, उसका मतलब क्या है ट्वेल्व बुक्स, ठीक है। तो अगर वो सर्कल आधा होगा जैसे यहाँ पे, तो इसका मतलब क्या होगा ट्वेल्व का आधा सिक्स, तो सिक्स होगा। फिर अगर उसका भी आधा एकदम थोड़ा सा दिखाई दे रहा है, एक चौथाई, ठीक है, वन बाई फोर्थ, तो ये क्या है, तो ट्वेल्व का वन बाई फोर कितना होगा, तो आप निकाल सकते हैं थ्री। तो ट्वेल्व का आधा, ठीक है, ट्वेल्व का हाफ सिक्स और हाफ सिक्स का हाफ थ्री, तो ये इस तरह से।
तो ये ठीक है, किसी शॉप में जो बुक्स बिकी हैं, कि फेरी टेल्स की बुक कितनी बिकी हैं, एडवेंचर की बुक कितनी बिकी हैं, वो बताया गया है, वो दिखाया गया है इसमें। तो इसी के हिसाब से हमको कुछ क्वेश्चन हैं उसके आंसर देने हैं। How many dictionaries did the shop sell, तो बताना है कि जो शॉप दुकान है उसमें से डिक्शनरी कितनी बिकी है। तो डिक्शनरी यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो ये फुल फुल सर्कल, इसका मतलब क्या है, बारह ट्वेल्व, यहाँ फिर से, यहाँ फिर से ट्वेल्व, तो ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व और प्लस ये कितना है थ्री। तो अगर हम सबको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ठीक है, तो twelve plus twelve plus twelve thirty six और प्लस थ्री थर्टी नाइन, तो ये कितना हो जाएगा thirty nine. Which kind of books sold the most, तो यहाँ आपको देख के बताना है कि कौन सी बुक है जो सबसे अधिक बिकी है। तो आप देखिए, ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे ट्वेल्व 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 थ्री बार थी, यहाँ थ्री बार है और यहाँ पे थ्री, यहाँ पे लास्ट में क्या है सिक्स, यानी ये ज़्यादा बिका। आप इस सबको जोड़ भी सकते हैं, आप इस तरह से निकाल सकते हैं, ठीक है। पिक्टोग्राम में हम सिर्फ देख के भी काम चला सकते हैं। तो सबसे अधिक कौन सी बुक बिकी है, फेरी टेल्स की, ठीक है। यहाँ पे क्या लिख लेंगे, fairy tales. Which sold more, comics or books on craft. तो आपको बताना है कि कॉमिक्स या क्राफ्ट वाली बुक कौन सी ज़्यादा बिकी इन दोनों में से, ठीक है। आपको बाकी नहीं देखना, सिर्फ इन दोनों को देखना है, कॉमिक्स और क्राफ्ट वाली बुक को, और कौन सी कितनी ज़्यादा बिकी है ये बताना है। तो यहाँ पे कॉमिक्स की बुक है, यहाँ पे क्राफ्ट की बुक है। तो कॉमिक्स की बुक कितनी है, ट्वेल्व प्लस थ्री फिफ्टीन, और क्राफ्ट की बुक कितनी बिकी है, ट्वेल्व प्लस नाइन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सिक्स और प्लस थ्री तो नाइन, तो ट्वेल्व प्लस नाइन ट्वेंटी वन। तो फिफ्टीन ज़्यादा है कि ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन ज़्यादा है, यानी किसकी बुक ज़्यादा बिकी है, क्राफ्ट की। तो यहाँ पे क्या लेंगे, क्राफ्ट्स। और कितनी ज़्यादा बिकी हैं, तो क्राफ्ट की ज़्यादा बिकी है, तो क्राफ्ट की कितनी है, twenty one, twenty one minus fifteen, तो क्राफ्ट के जितनी बुक बिकी है उससे कॉमिक्स वाली बुक को माइनस कर देंगे, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा सिक्स, ठीक है, twenty one minus fifteen six. इसका मतलब है कि क्राफ्ट की जो बुक है वो सिक्स ज़्यादा बिकी है कॉमिक्स की बुक से। तो इस तरह से हमारा वन डी जो है वो ख़त्म होता है। हम नेक्स्ट पे देखते हैं। तो अब हम Chapter 2 शुरू करते हैं और इस Chapter हमें किसके बारे में पढ़ना है, Roman Numerals के बारे में, ठीक है, रोमन नंबर्स के बारे में पढ़ना है। तो अब हम लोग जैसे नंबर लिखते हैं तो हम लोग क्या यूज करते हैं, zero one two three four five six, इस तरह से लिखते हैं। ये hindu-arabic numbers है, ठीक है। और ठीक है, इनको कहा भी आता है, यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं, hindu-arabic numerals. तो ये तो हम लोग के नंबर थी, ठीक है, ये हमारे यहाँ इस्तेमाल किया जाता है। पर जो रोमन्स थे, ठीक है, रोम के लोग, वो दूसरा तरीका इस्तेमाल करते हैं। वो कैसा तरीका इस्तेमाल करते थे, वो ठीक है, हम लोग जो पढ़ने वाले हैं Roman numbers, वो उस तरीके का इस्तेमाल करते थे। और एक चीज़ जो ध्यान देने वाली चीज़ है, ठीक है, ये आपको आगे भी काम आएगी, कि रोमन नंबर में जीरो के लिए कोई भी न्यूमरल नहीं है, ठीक है ना, कि वहाँ पे जीरो को लिखने का कोई तरीका नहीं था, क्योंकि रोमन्स को जीरो के बारे में पता ही नहीं था। जीरो का जब आविष्कार हुआ कहाँ हुआ, भारत में हुआ है, ठीक है। तो रोमन्स को इसके बारे में पता नहीं था और इसको लिखने के लिए कोई भी तरीका उनके पास नहीं था जीरो को।
तो आप पहले की वीडियो में, पहले के क्लास में भी पढ़ चुके हैं और आपको जब मैंने लेसन वन शुरू किया था तो भी आपको आप Roman numbers के बारे में बताया था। तो अगर वन लिखना हो तो आई लिखते हैं, टू लिखना हो तो डबल आई, तीन लिखना हो तो ट्रिपल आई, इसी तरीके से फाइव लिखना हो तो वी लिखते हैं, टेन लिखना हो तो एक्स लिखते हैं, फिफ्टी के लिए एल होता है, हंड्रेड के लिए सी होता है, फाइव हंड्रेड के लिए डी होता है और वन थाउजेंड के लिए एम होता है। तो आई है, एक्स है, सी है और एम है, ये स्पेशल है, ठीक है, क्योंकि हम इनको रिपीट कर सकते हैं। जैसे अब हम अगर टेन है तो टेन के लिए हमने एक्स लिख दिया, अगर हमें ट्वेंटी लिखना हो तो हम डबल एक्स लिख सकते हैं, थर्टी लिखना हो तो ट्रिपल एक्स, ठीक है, सिर्फ तीन बार ही, मैक्सिमम तीन बार कर सकते हैं। ऐसे ही सी है यानी हंड्रेड के लिए, तो अगर हमें थ्री हंड्रेड लिखना हो तो क्या लिखेंगे, ट्रिपल सी, और अगर थ्री थाउजेंड लिखना हो तो ट्रिपल एम, और अगर मैं थ्री लिखना हो तो ट्रिपल आई। तो ये स्पेशल नंबर है, लेकिन ये भी सिर्फ तीन बार ही इस्तेमाल किया जा सकते हैं मैक्सिमम। तो जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाया भी गया है, ठीक है, तो ट्रिपल सी है तो इसका मतलब क्या है कि hundred plus hundred plus hundred three hundred, triple M इसका मतलब thousand plus thousand plus thousand यानी थ्री थाउजेंड। और ये रूल भी है कि अगर हम, ठीक है, कोई स्मॉल नंबर किसी बड़े किसी ग्रेटर नंबर के लेफ्ट साइड में लिख देते हैं, जैसे यहाँ पे है, ठीक है, वी और फिर आई, तो यहाँ पे वी यानी फाइव यानी बड़ा है और आई क्या है, छोटा है, तो अगर उसके बाद में लिखते हैं, ठीक है, अगर छोटे नंबर को बड़े नंबर के बाद में लिखते हैं तो क्या होता है, उसमें ऐड हो जाता है, ठीक है, वो जुड़ जाता है। तो यहाँ पे वी में आई जोड़े यानी फाइव प्लस वन यानी कितना हो गया, सिक्स। उसी तरह से एल प्लस एक्स, ठीक है, तो एल फिफ्टी एक्स टेन, तो फिफ्टी बड़ा है टेन से, ठीक है, तो फिफ्टी के बाद टेन लिखा गया तो क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, तो फिफ्टी प्लस टेन सिक्सटी। इस तरह से क्या होता है कि अगर हम इसका उल्टा कर दें, जैसे एक्स एल के पहले लिख दें, ठीक है, यहाँ पे जो आई है वी के बाद वो उसको पहले लिख दें तो क्या हो जाएगा, वो वो माइनस हो जाएगा, ठीक है। अगर हम किसी छोटे नंबर को बड़े नंबर के पहले लिख दें, ठीक है, यहाँ पे पहले और बाद में ध्यान दीजिएगा, अगर वो छोटा नंबर है पहले लिखा होगा तो माइनस हो जाएगा, और अगर बाद में लिखा होगा तो प्लस हो जाएगा। जैसे यहाँ पे आई वी, ठीक है, तो आई का मतलब वन और वी का मतलब फाइव, तो यहाँ पहले लिखा गया है तो इसका मतलब क्या हो गया, माइनस हो जाएगा, ठीक है, तो फाइव माइनस वन फोर। उसी तरह से एक्स एल है तो एल क्या है फिफ्टी, एक्स क्या है टेन, तो टेन छोटा है और फिफ्टी बड़ा है, तो यहाँ पे इसको पहले लिखा गया तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, फिफ्टी माइनस टेन फोर्टी, ठीक है। और एक चीज़ और ध्यान देने वाली चीज़ है कि जैसे यहाँ पे हम देखते हैं कि एक्स एक्स आई और वी लिखा है, तो अब यहाँ पे जो आई है वो तो एक्स के बाद में भी है, ठीक है, और वी के पहले भी है, तो हम इसको क्या करें, एक्स में जोड़ें या वी में घटाएं, ठीक है। तो अगर ऐसी कोई भी सिचुएशन आती है तो हम क्या करेंगे, अगर कोई छोटा नंबर है, ठीक है, और उसके लेफ्ट और राइट साइड में, ठीक है, उसके अगल बगल दोनों बड़े नंबर्स होते हैं, तो क्या होता है कि जो उसके राइट साइड में नंबर होगा, ठीक है, जो बाद वाला बड़ा नंबर होगा उसमें सो माइनस हो जाएगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा कि अगर कोई छोटा नंबर है और उसके आसपास दोनों बड़े नंबर हैं, जैसे यहाँ पे, ठीक है, एक्स आई वी, तो आई बीच में है, वो क्या है, एक छोटा है और उसके एक तरफ क्या है, ठीक है, उसके पहले क्या है, एक्स यानी दस बड़ा है और उसके बाद में क्या है, पाँच, वो भी बड़ा है। तो ऐसी कंडीशन में क्या करेंगे कि जो उसके बाद वाला नंबर होगा यानी पाँच, उसमें से माइनस कर देंगे, ठीक है, उसमें जोड़ेंगे नहीं, याद रखिएगा, जो उसके पहले वाला नंबर होगा उसमें जोड़ेंगे नहीं, जो उसके बाद वाला नंबर होगा उसमें से माइनस कर देंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमने किया कि एक्स एक्स है तो उसका मतलब टेन प्लस टेन और फिर आई वी है, ठीक है, तो फाइव माइनस वन क्या होगा, ट्वेंटी फोर। और एक चीज़ जो आपको ध्यान देने लायक है, ठीक है, तो ये सब rules आप सीख जाते हैं पर आप इसका मतलब नहीं जान पाते कि ऐसा होता क्यों है, ठीक है। तो हम लोग इसको भी देख लेते हैं कि नाइन्टी तो होता है, नाइन्टी को हम लोग कैसे लिखते हैं, नाइन्टी को हम एल चार एक्स फोर एक्स नहीं लिखते हैं। क्यों नहीं लिखते हैं? क्योंकि हम किसी भी नंबर को तीन बार ही रिपीट कर सकते हैं, तो हम इसको चौथे बार रिपीट नहीं कर सकते हैं। तो हमें इससे क्या होता है कि हम एटी तक लिख सकते हैं, ओके। नाइन्टी को कैसे लिखेंगे, हंड्रेड में से माइनस करके, तो हंड्रेड का सी और माइनस करना होगा टेन, तो हमने क्या लिखा एक्स सी, ठीक है। अब हमें एटी लिखना हो तो हम ऐसे नहीं लिख सकते कि डबल एक्स सी, क्योंकि हंड्रेड में से बीस माइनस कर दें तब भी तो अस्सी होता है, एटी होता है, बट नहीं, क्यों? क्योंकि हम माइनस सिर्फ एक बार कर सकते हैं, ठीक है। आप कहीं भी जब भी रोमन नंबर पढ़ेंगे आप कहीं भी दो बार माइनस होते हुए नहीं देखेंगे, तो ये जो लिखने का तरीका वो क्या है, गलत है, ठीक है। तो आपको इन सबको ध्यान देना है, आपको जो जो rules बताए गए वो आप अच्छे से समझ लीजिए और उसी के बेस पे आपको आगे देखना है। तो यहाँ पे आपको वन से लेकर हंड्रेड तक पूरा रोमन नंबर दिया हुआ है, ठीक है। तो जैसे आप नॉर्मल पढ़ते हैं वैसे ही है, जैसे वन टू थ्री फोर ये पूरा टेन तक हो गया, तो उसी तरह से फिर आगे अब अगर आप इलेवन लिखेंगे तो टेन प्लस वन इलेवन, ठीक है, ट्वेल्व लिखेंगे टेन प्लस टू ट्वेल्व, यानी पहले टेन के लिख लिए फिर आगे अपना टू का बना दिए, पहले टेन का लिखे फिर सेवन का बना दिए तो सेवनटीन हो गया। उसी तरह से अगर आपको सिक्सटी सेवन लिखना है तो पहले सिक्सटी का लिखिए एल एक्स और फिर उसमें सेवन क्या लिख दीजिए वी डबल आई, तो क्या हो गया सिक्सटी सेवन का हो गया। तो इस तरह से आपको करना है, ठीक है। और कई जगह माइनस भी होता है तो अभी आपको अच्छे से समझना होगा। जैसे नाइन्टी नाइन है तो नाइनटीन में क्या था, तो पहले हमने नाइन्टी के लिए लिख लिया, नाइन्टी के लिए क्या लिखा एक्स सी, लेकिन नाइन के लिए अब क्या है, नाइन के लिए हम, ठीक है, टेन में से माइनस वन करेंगे यानी आई एक्स, तो नाइन के लिए आप जो भी पढ़ेंगे आई एक्स, तो आप याद कर लीजिए, आप यहाँ लिख सकते हैं।
तो इस तरह से आपको जो एक्सरसाइज टू है वो करना है, ठीक है। एक्सरसाइज क्या है देखिए, write using Hindu Arabic numerals. तो आपको हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स में लिखना है। तो ये कितना है, एक्स वी, यानी एक्स मतलब टेन और वी मतलब फाइव, तो कितना होगा टेन प्लस फाइव फिफ्टीन, तो फिफ्टीन। तो इस तरह से आपको बाकी सारे नंबर्स को, ठीक है, आपको हिंदू और एक नंबर में जिसमें आप नॉर्मली पढ़ते हैं उस नंबर में लिखना है। दूसरा जो क्वेश्चन है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको हिंदू हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स दिए गए हैं, आपको उसको रोमन में चेंज करना है। जैसे ये क्या है फोर्टीन, फोर्टीन को कैसे हम चेंज करेंगे, तो पहले हम टेन के लिए क्या बनाएंगे एक्स, फिर फोर के लिए आई वी, तो एक्स आई वी। उसी तरह से बाकी सबके लिए भी करना है आपको। यहाँ पे आपको क्या करना है, लेस देन या ग्रेटर देन ये बताना है, ठीक है। तो अब सी और एल देखते हैं, तो सी मतलब हंड्रेड, एल मतलब फिफ्टी, तो कौन बड़ा, हंड्रेड और फिफ्टी, हंड्रेड बड़ा है, तो हम यहाँ पे, ठीक है, इस तरह से यानी ये वाला यहाँ पे भर देंगे। तो सर सब बाकी समय भी करना है। जो फोर्थ वाला क्वेश्चन है सेम उसी की तरह, बस यहाँ पे आपको ये भी ध्यान देना है कि यहाँ पे इक्वल भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर कोई इक्वल होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इक्वल का साइन लगाएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे है fifth question, write in ascending order. तो ascending का मतलब क्या, ascending का मतलब क्या होता है, छोटे से बड़ा, स्मॉल टू ग्रेटर। तो आपको इसमें से देखना है सबसे छोटा नंबर कौन सा है उसको लिखना है, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और लास्ट में सबसे बड़ा, ठीक है। और descending order में क्या करना है आपको, जस्ट इसका उल्टा करना है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ग्रेटर टू स्मॉलर, बड़े से छोटा। आपको सबसे बड़ा जो नंबर होगा इसमें से होगा वो लिखना है, ठीक है, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा और लास्ट में सबसे छोटा। इस तरह से इसमें भी करना है। और सेवन्थ में जो है लास्ट, वो क्या करना है आपको, write the answers in Roman numerals. तो आपको जैसे एट फाइव जा, ठीक है, फाइव एट जा फोर्टी, तो आपको फोर्टी को रोमन नंबर्स में लिखना है। तो फोर्टी कैसे लिखेंगे, एक्स एल। तो उस तरह से बाकी सारे को भी सॉल्व करना है और उसका जो आंसर आएगा वो आंसर किसमें लिखना है, Roman Numerals में लिखना है, ओके। तो आपको टू ए जो एक्सरसाइज है वो करना है, आप जितना कर सकें, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में इसका मैं आंसर बताऊंगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।